नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज हम एक धमाकेदार स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जिसके Q3 के रिजल्ट्स भी आ जाए हैं। शानदार परफॉर्मेंस कंपनी ने दिखाया है, शानदार ग्रोथ हमें प्रॉफिट में देखने को मिल जाती है। तो ऐसे stocks को वॉच लिस्ट पर बना कर रखना चाहिए और हर एक गिरावट पर खरीदारी करने के बारे में सोचना चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। कौन सा स्टॉक है, कौन से सेक्टर में काम करता है, कैसे रिजल्ट आए हैं, क्या डिविडेंड दिया है, नहीं दिया है, कैसे फंडामेंटल्स है, खरीदना चाहिए तो कौन से लेवल पर खरीदना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। तो कंपनी का नाम आपके सामने है dr lal path labs. तो डायग्नोस्टिक सेंटर चलाने का काम करती है, हम सभी को पता है। यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में चर्चा करें उससे पहले डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है कंपनी ने, उसके बारे में बात कर लेते हैं। सेकंड इंटरिम डिविडेंड दिया है छः रुपये का पर इक्विटी शेयर। ऑफकोर्स एक अच्छी बात है, जो भी मिलता है प्रसाद समझ कर रख लेना चाहिए। जो पेमेंट की जो फिक्स की गई है डेट, सबसे पहले रिकॉर्ड डेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो फेब्रुआरी टेन रिकॉर्ड डेट है और अगर पेमेंट डेट के बारे में बात करें तो February twenty seven as a payment date fix किया गया है। कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट देख लेते हैं, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन मिलियंस में दिए गए हैं। अगर बात करें टोटल इनकम के बारे में तो टोटल इनकम 4659 मिलियंस की है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ऊपर जाती हुई नजर आती है और साथ ही साथ वाई वाई बेसिस पे भी शानदार ग्रोथ हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर बात करें प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बारे में तो 1289 मिलियंस का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो ऊपर है और ईयर ऑन बेसिस पे शानदार परफॉर्मेंस है। 734 से सीधा 1289 हमें शानदार ग्रोथ यहां पर दिखाई दे रही है। प्रॉफिट फॉर द पीरियड के बारे में बात करें तो 959 मिलियंस का प्रॉफिट फॉर द पीरियड है, यानी कि शुद्ध नेट प्रॉफिट है, 871 से बढ़ चुका है और 549 रिपोर्ट किया था कंपनी ने एक साल पहले प्रॉफिट रिपोर्ट किया था 549 मिलियंस का, जो कि फिलहाल बढ़कर 959 हो चुका है। तो शानदार ग्रोथ हमें यहाँ पर वाई वाई बेसिस पे दिखाई दे रही है। कंपनी के रिजल्ट्स तो बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। मिड कैप स्टॉक है, 18,000 करोड़ की मार्केट कैप है, लास्ट रेट प्राइस है डबल टू फोर सेवन, जो कि फ्लैट दिखाई दिया है। रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में तीन परसेंट की गिरावट पे स्टॉक अवेलेबल है। एक साल के बारे में बात करें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स हैं। फाइव ईयर्स लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो वन नाइन्टी परसेंट के शानदार रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो 82 का पी रेशियो है, जबकि सेक्टर का पी रेशियो 40.5 है।
Price to book ratio 17.75 है, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक 4.91 है। डिविडेंड यील्ड 0.53% चलती हुई नजर आती है। कंपनी के प्रोफाइल के बारे में हम सभी को बताएं, एक मेडिकल लैबोरेटरी ऑपरेटर है, डायग्नोस्टिक सेंटर चलाता है। अगर बात करें कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में तो काफ़ी लोग कह सकते हैं भाई साहब ये जो भी फार्मा रिलेटेड, हेल्थ के रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स हैं सबके सब फिलहाल तो दौड़ ही रहे हैं, उसमें क्या आपने नया बता दिया। लेकिन ऐसा नहीं है, कंपनी पहले से ही अच्छी तरीके से काम करती हुई नजर आती है। अच्छी डिसेंट ग्रोथ हमें कंपनी पहले भी दिखाती आ रही है। कोविड तो अभी आया है, लेकिन आप देख पाएंगे पहले से भी अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। 2017 में 0.93 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि बढ़कर 2020 में 1.38 थाउजेंड करोड़ का हो चुका है और प्रॉफिट्स भी लगातार बढ़ रहे हैं, 0.15 थाउजेंड करोड़ से बढ़कर 0.22 थाउजेंड करोड़ होते हुए नजर आते हैं। आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो 29 जैन को 40% की डिलीवरी देखने को मिली है, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिलीवरी हमें दिखाई देती है। तो आप देख सकते हैं चार्ट्स पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक फिलहाल एक ही जोन में ट्रेड करता हुआ नजर आता है। 2300 के आसपास का जो जोन है, 2400 माफ़ कीजिए, 2400 के आसपास का जो जोन है वो as a strong resistance stock को फेस करना पड़ा है। जब भी स्टॉक वहां पर हमें पहुंचता है तो वापस हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। और सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 2100 के आसपास स्टॉक सपोर्ट लेता है और वापस हमें तेज़ी कंटिन्यू रहती हुई नजर आ रही है। फिलहाल स्टॉक में वीकनेस बनी हुई है क्योंकि मार्केट भी वीक हो चुका है, लेकिन 2200 पर अच्छा सपोर्ट दिया है। कई समय से स्टॉक इसी जोन में हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। अगर बात करें इसके मूविंग एवरेजेस के बारे में तो 20 और 50 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन 100 डेज और 200 डेज का मूविंग एवरेज अभी भी इंटैक्ट हमें दिखाई देता है। इंडिकेटर्स के बारे में बात करें तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर 29 है, जो कि बहुत ही वीक हो चुका है और यहाँ पर हमें ओवरसोल्ड सिचुएशन भी दिखाई दे रही है। आरएसआई का नंबर 44 है, जो कि ऑलरेडी वीक हो चुका है। अगर बात करें एमएसीडी के क्रॉसओवर्स के बारे में तो यहाँ पर भी बियरिश क्रॉसओवर बना हुआ है। बॉलिंजर बैंड के बारे में बात करें तो लोअर बैंड है डबल टू वन सेवन का लेवल, मीडियन है टू ट्रिपल थ्री का लेवल, अपर बैंड है टू डबल फोर नाइन का लेवल। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल के आसपास ही क्लोजिंग है। पहला पिवट सपोर्ट 2161 का लेवल है, दूसरा पिवट सपोर्ट बनकर आता है 2016 के आसपास का लेवल। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो 2396 का लेवल, जो कि 2400 का ही लेवल है, वहां पर स्टॉक को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ रहा है। वहां पर स्टॉक ने रेजिस्टेंस फेस किया और स्टॉक वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आया है। अगर ऑल टाइम चार्ट्स के बारे में बात करें जहां पर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करेगी तो यहां पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 2016 में लिस्टिंग के बाद अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिले थे, लेकिन वापस गिरावट आई। 2017 का ईयर स्टॉक के लिए अच्छा नहीं रहा था। 1250 के लेवल से स्टॉक गिरकर 750 तक आ गया था। जिस लेवल से शुरुआत की थी उसी लेवल पर स्टॉक अवेलेबल था, लेकिन 2018 के बाद शानदार तेजी आई है और 750 के लेवल से स्टॉक ऑलमोस्ट 2500 के आसपास हमें जाता हुआ नजर आया है। और जब भी स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिलती है तो स्टॉक जनरली सपोर्ट लेता है अपने 20 मंथ्स के ईएमए के आसपास और वापस हमें तेजी कंटिन्यू रहती हुई भी नजर आ जाती है। और फिलहाल जो 20 मंथ्स का ईएमए है वो कैलकुलेट होकर आता है 2182 के आसपास का लेवल। तो ऐसी सिचुएशन में इन्वेस्टर्स को क्या करना चाहिए उसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं। तो मेरा मानना है जो रिजल्ट्स आए हैं बहुत ही शानदार आए हैं और फिलहाल मार्केट का तो भाई ट्रेंड उल्टा चल रहा है। फिलहाल अगर रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे आते हैं तो मार्केट में गिरावट देखने को मिल जाती है, स्टॉक हमें नीचे जाता हुआ नजर आता है। मेरा मानना है अगर ऐसा होता है तो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है। आपका क्या मानना है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो जिन लोगों ने इसे ऑलरेडी खरीद कर रखा है, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो बहुत ही अच्छी कंपनी है, आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग करने के बारे में सोच सकते हैं। अब बात करें कि कौन से लेवल पर फ्रेश बाय करने के बारे में सोचना चाहिए, तो फिलहाल तो जो पैटर्न एक टाइप का बनता हुआ नजर आ रहा है कि यहाँ पर कई बार एक ही जोन में रेजिस्टेंस फेस करने के बाद हमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो हम सोच सकते हैं कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, थोड़ी सी और गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अगर बाय चांस स्टॉक आपको 2000 के लेवल पर अवेलेबल मिल जाता है तो वहाँ पर आप खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। उसके पहले टेक्निकल लेवल्स के बारे में बात करें जहां पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वो लेवल्स बनकर आते हैं 2140 से करके 2180 के लेवल्स। अगर आपको स्टॉक कहीं पर भी इस जोन में अवेलेबल दिखाई देता है तो यहाँ पर आप इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोच सकते हैं, इसे अपने Portfolio में ऐड किया जा सकता है। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। मेरा मानना है dr lal path labs या फिर मेट्रोपोलिस जैसी जो मेडिकल लैबोरेटरी ऑपरेटर्स हैं इनमें निवेश कर, किया जा सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए ये आपको अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकते हैं। हेल्थ केयर सेक्टर्स में ये जो एक छोटा सा सेक्टर है, लैबोरेटरी वाला सेक्टर, ये भी आपको लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स बनाने की क्षमता रखता है। तो इन पर भी आप नज़र बनाकर रख सकते हैं, इन पर आप स्टडी कर सकते हैं और इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.